नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल जरा हटके। आज मैं आपके लिए एक और बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेकर आया हूँ। घर में आने लगी है बार बार बिल्ली तो हो जाएं सावधान। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसमें बहुत बढ़िया टिप्स और जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। घर में आने लगी है बार बार बिल्ली तो हो जाइए सावधान। बिल्ली बिल्लियों के शुभ या asubh sanket. आजकल घरों में बिल्लियों को पालतू जानवर के रूप में पाला जाता है, लेकिन यह कितना अशुभ है या शुभ है इसके बारे में कई धारणाएं हैं। नारद पुराण के मुताबिक बिल्ली का घर में बार बार आना अशुभ माना जाता है। यदि बिल्ली घर में आती है तो ज़रूर कुछ अशुभ होने वाला है, क्योंकि इसे नकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माना गया है। पॉजिटिव एनर्जी का नाश करती है बिल्ली। बताया गया है कि जहाँ-जहाँ बिल्ली जाती है वहाँ सकारात्मक ऊर्जा की हानि होती है। इसीलिए तंत्र मंत्र की साधना करने वाले बिल्ली को काली शक्ति के प्रतीक के रूप में मानते हैं। यदि किसी घर में बिल्ली बार-बार आती है तो उस घर में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहता है। समस्या लाती हैं बिल्लियाँ। जहाँ तक हो सके बिल्ली को घर में बार-बार ना आने दें। यदि फिर भी ऐसा होता है तो उससे निकली नकारात्मक ऊर्जा से मुक्ति पाने के लिए सत्यनारायण भगवान की पूजा अथवा कोई हवन या अनुष्ठान करवाएं। माना जाता है कि बिल्ली घर में एक के बाद एक नई समस्या लाती है, जिस कारण घर का मुखिया तनाव में रहता है। अगर आपके घर में अचानक ही बिल्लियों का आना बढ़ गया है तो इसे सामान्य बात मानकर अनदेखी नहीं करें। यह भविष्य में होने वाली घटना का संकेत हो सकता है, इसीलिए सावधान हो जाएं।
क्योंकि है बिल्ली अशुभ? इसका कारण यह है कि बिल्ली के घर में बार बार आने से बिल्ली के दूध पी जाने का खतरा ही नहीं रहता, बल्कि घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ने लगती है। नारद पुराण में बताया गया है कि बिल्लियों की पैरों की धूल जहां भी उड़ती है वहां सकारात्मक ऊर्जा की हानि होती है, यानी शुभ का नाश होता है। क्यों है बिल्ली अशुभ? तंत्र मंत्र की साधना करने वाले बिल्ली को काली शक्ति का प्रतीक मानते हैं और बिल्लियों की पूजा करते हैं। बिल्लियों का पितरों से भी संबंध माना गया है, इसलिए भी बिल्लियों का घर में आना अशुभ माना जाता है। बिल्लियों के बारे में मान्यता है कि भोजन करते समय बिल्ली आकर देखे तो कष्ट होता है और बड़ी हानि होती है। कब भाग जाती है पालतू बिल्ली घर से? कुछ लोगों के यहाँ कोई अशुभ घटना होने पर बिल्लियों का आना बढ़ने की बजाय इनकी पालतू बिल्ली भी घर से भाग जाती है। इसका कारण यह है कि बिल्लियों की छठी इंद्री अधिक सक्रिय होती है, जिससे उन्हें पूर्वाभास हो जाता है और घर छोड़कर भाग जाती हैं। कहीं चाट ना ले बिल्ली। सोए हुए हैं और बिल्ली आकर सिर चाटने लगे तो सरकारी मामले में आप फंस सकते हैं। बिल्ली का पैर चाटना निकट भविष्य में बीमारी होने का संकेत होता है। बिल्ली ऊपर से कूद कर चली जाए तो तकलीफ सहनी पड़ती है। यदि बिल्ली रास्ता काट जाए तो मान्यता के अनुसार काली बिल्ली का रास्ता काटना तभी अशुभ माना जाता है जब बिल्ली बाईं ओर रास्ता काटते हुए दाईं ओर जाए, अन्यथा बिल्लियों का रास्ता काटना अशुभ नहीं माना जाता। जब बिल्ली रास्ता काटकर दूसरी ओर चली जाती है तो अपने पीछे वह उसकी नेगेटिव ऊर्जा छोड़ जाती है, जो काफ़ी देर तक उस मार्ग पर बनी रहती है। खासकर काली बिल्ली के बारे में यह ज़्यादा माना जाता है। बिल्लियों का रोना। बिल्ली के रोने की आवाज़ बहुत ही डरावनी होती है। निश्चित ही इसको सुन, सुनने से हमारे मन में भय और आशंका का जन्म होता है। माना जाता है कि बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो घर के किसी सदस्य की मौत होने की सूचना है या कोई अनहोनी घटना हो सकती है।
बिल्ली का आपस में झगड़ना। बिल्लियों का आपस में लड़ना धन हानि और गृह कलह का संकेत है। यदि किसी के घर में बिल्लियां आपस में लड़ रही हैं तो माना जाता है कि शीघ्र ही घर में कलह उत्पन्न होने वाली है। गृह कलह से धन हानि होती है। लाल किताब के अनुसार बिल्ली को राहु की सवारी कहा गया है। जिस जातक की कुंडली में शुभ, जिस जातक की कुंडली में राहु शुभ नहीं है, उसे राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए बिल्ली पालना चाहिए। लोक मान्यता है कि दीपावली की रात घर में billi ka aana शुभ माना जाता है। बिल्ली घर में बच्चे को जन्म देती है तो इसे भी अच्छा माना जाता है। यदि सोए हुए व्यक्ति के सिर को बिल्ली चाटने लगे तो ऐसा व्यक्ति सरकारी मामले में फंस सकता है। यदि आप कहीं जा रहे हैं और बिल्ली सामने से कोई खाना, कोई खाने वाली वस्तु लेकर आए और मियाऊं बोले तो अशुभ होता है। यही क्रिया आपके घर आते समय हो तो शुभ होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो या आपको इससे कुछ जानकारी मिली हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। और इसी तरह की बढ़िया और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।